अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे एक कप गेहूं के आटे से बहुत ही मज़ेदार रेसिपी। ये रेसिपी बहुत ही ज़बरदस्त बनती है, काफ़ी ज़्यादा हेल्दी है और टेस्टी है। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए हुए बनाना स्टार्ट करते हैं। एक कप गेहूं का आटा लिया है, टू टीस्पून मैंने घी लिया है, वन टीस्पून ये है देखने में, क्योंकि अभी ये मेल्टेड नहीं है इसलिए वन टीस्पून लग रहा है। टू टीस्पून का इस्तेमाल किया है, थ्री से फोर टीस्पून मैंने रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल किया है। अगर आप चाहें सिर्फ़ और सिर्फ घी का इस्तेमाल कर सकते हैं। एक चौथाई टीस्पून नमक ऐड करेंगे। इसमें नमक डालने से फ्लेवर अच्छा आता है, तो नमक को स्किप बिल्कुल भी नहीं करिएगा और अच्छे से मिक्स कर लेना है। एक अच्छा सा मोइन बना के तैयार कर लेना है। तो हल्के हाथों से हम इसे मिक्स करेंगे और एक अच्छा सा मोइन बनाएंगे, जिससे कि सभी चीज़ें आपस में अच्छे से मिक्स हो जाएंगी और मोइन भी बन के तैयार हो जाएगा। तो ये, ये देखिए मोइन बन चुका है। हम इसको चेक करते हैं। तो ये देखिए मुट्ठी में बंध रहा है, इसका मतलब है कि मोइन परफेक्ट है, बन चुका है। अब हम थोड़ा-थोड़ा सा पानी डालेंगे और एक अच्छा सा डो बना के तैयार करेंगे। तो ध्यान रहे दोस्तों, मैंने मोइन बना के तैयार किया है, इसलिए हमने थोड़ा-थोड़ा सा पानी डालकर ही आटे को लगाना है ताकि डो जो है गीला ना हो। तो इस तरीके से हमने थोड़े-थोड़े से पानी डालकर एक अच्छा सा डो बना के तैयार कर लिया है। बहुत ही आसान रेसिपी है। अब हम इसे कुछ सेकंड के लिए, कुछ मिनट के लिए गूँधेंगे ताकि ये अच्छे से गूंथ जाए। और ये डो को हमें नॉर्मल बनाना है, जैसे हम चपाती के लिए बनाते हैं। तो डो बन के तैयार हो चुका है। अब हम इसे कवर करेंगे और 10 मिनट के लिए रेस्ट पे रख देंगे। तो चलिए दोस्तों चेक करते हैं, 10 मिनट हो चुके हैं। अब इसे हम दोबारा से थोड़ा सा मुक्की लगाएंगे और अच्छे से डो को गूंद लेंगे। तो अच्छे से डो को मैंने गूंद लिया है, तो एक अच्छा सा डो बन चुका है। तो नॉर्मल रोटी की तरह डो बनाना है, पराठे की तरह जैसे हम पराठा बनाते हैं वैसे ही हमें डो बना के तैयार कर लेना है। तो डो को अच्छे से मैंने गूंद लिया। अब छोटे-छोटे से पेड़े बना के तैयार कर लेंगे। रोटी की जितना हमने पेड़ा बनाया है, इसे सात पेड़े बन के तैयार हुए हैं। तो सातों पेड़े को एक साइड पे रखेंगे, एक पेड़ा उठाएंगे और एक अच्छी सी रोटी बना के तैयार करेंगे। तो इसको ना ही ज़्यादा मोटा बनाना है और एक पतली सी शीट बना के तैयार कर लेना है। जैसे कि हम रोटी बनाते हैं वैसे ही हमें ये बना लेना है। तो बहुत ही आसान है, झटपट से बन जाती है। तो ये देखिए एक अच्छी सी रोटी बन चुकी है, किनारे क्रैक्स हैं, कोई बात नहीं, रहने दे। तो इस तरीके से बाकी रोटियों को हम बना लेते हैं, फिर आपसे मिलते हैं। तो बाकी रोटियों को मैंने बना लिया है। ये देखें सात रोटियां बन के तैयार हुई हैं। जितनी रोटियां हो सकें आप बनाएंगे तो उतनी ही ज़्यादा बेस्ट और उतना ही ज़्यादा अच्छा है। तो इसके अंदर मैंने थ्री टीस्पून घी लिया है, ये मेल्टेड नहीं है। तो इसके अंदर मैंने टू टीस्पून मैदा डाला है और अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक अच्छा सा घोल बना के तैयार कर लेंगे। तो इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो इस कंसिस्टेंसी में आ जाएगा। तो इस तरीके से मैंने बना लिया है, रख देंगे एक साइड पे। तो पहले हम एक चपाती उठाएंगे और उसे रखेंगे। अब उसके बाद ब्रश की हेल्प से या हाथ की हेल्प से, स्पून की हेल्प से, जिससे मर्ज़ी हो आप इस तरीके से अच्छे से ब्रश कर लें। तो इससे करने से आप ये लेयर जो है काफ़ी अच्छी आएगी, खिल कर आएगी और आपकी ये रेसिपी परफेक्ट बनेगी। वीडियो को फुल वॉच करिएगा, इंशाल्लाह आपकी रेसिपी जो है काफ़ी अच्छी और परफेक्ट तरीके से बनके तैयार होगी। वीडियो को स्किप बिल्कुल भी नहीं करिएगा। तो इस तरीके से मैंने अच्छे से इसे लगा लिया है। कंजूसी बिल्कुल भी नहीं करिएगा, जितनी अच्छे से लगाएंगे आपकी लेयर उतनी ज़्यादा अच्छी बनेगी। तो इस तरीके से अच्छे से ग्रेस कर लिया है और दोबारा से हम एक और रोटी उठाएंगे और उसके ऊपर रख देंगे। अब हल्के से टैप टैप करके हम दोबारा से इसे ब्रश करेंगे, यानी इस पर भी ब्रश कर लेंगे, अच्छे से इस पर मैदे का घोल लगा लेंगे। तो बाकी जितनी रोटियां हैं वन बाय वन करके ये प्रोसेस करना है आपको। तो इससे आपकी लेयर जो है काफ़ी ज़्यादा अच्छी आएगी और खुलकर आएगी। तो आप इसे स्किप बिल्कुल भी नहीं करिएगा, इसी तरीके से आप बनाइएगा। तो मैंने इस तरीके से बना लिया, आप दूसरी रोटी को भी रख लेंगे। तो जो मैंने रोटियां बना के तैयार की, यानी जितनी रोटियां मैंने बनाई है, सात रोटियां बनाई हैं, सातों रोटियों को इसी प्रोसेस से हमने रख लेना है। तो मैंने इसी तरीके से बाकी रोटियों को रख लिया है। तो आप देख सकते हैं ये थोड़ा थिक हो चुका है। अब हम उठा के आपको दिखाते हैं और निकलते बिल्कुल भी नहीं है, बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। हल्के हाथों से टैप टैप करेंगे और फिर से रखेंगे और हल्का सा मैदा डस्ट करेंगे। वैसे ज़रूरत नहीं है, आपको लगे तो कर सकती हैं, मैंने हल्का सा कर दिया है। और हल्के हाथों से हमें रोलर की हेल्प से इसे अच्छे से बेल लेना है। हार्डली आपको बिल्कुल भी नहीं बेलना है, बहुत ही हल्के हाथों से बेलना है ताकि लेयर जो है काफ़ी अच्छी आए। और किनारे के साइड को अच्छे से बेल लेना है ताकि सभी ये रोटियां आपस में अच्छे से जुड़ जाएं, खुले नहीं। तो इस तरीके से मैंने इसे बेल लिया है, ये बनके तैयार हो चुकी है। बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है। आप इसे किसी फेस्टिवल पे बना सकते हैं, जो भी फेस्टिवल हो उस पे बना के इंजॉय कर सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा हेल्दी है और काफ़ी ज़्यादा टेस्टी है। तो इस तरीके से हम इसे उठाएंगे और रोल करेंगे। ये रोल जो है टाइटली करना है, लूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है। टाइटली करने से ये आपकी रेसिपी जो है काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट बनेगी। तो I hope दोस्तों आप सबको वीडियो बहुत पसंद आ रही होगी। अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं आप तक पहुंचे सबसे पहले।
तो दोस्तों इस तरीके से मैंने थोड़ा सा पानी लगाकर किनारे की साइड पे अच्छे से रोल कर लिया है ताकि किनारे की साइड जो है खुले नहीं और हल्के हल्के हाथों से इस तरीके से कर लेंगे ताकि अच्छे से ये रोल हो जाए। तो ये प्रोसेस कर लेना चाहिए जिससे कि आपस में अच्छे से फिक्स हो जाएंगे। अब किनारे के साइड जो एक्स्ट्रा थे, टेढ़े मेढ़े थे, उसे मैंने कट कर लिया है। आधा इंच की चौड़ाई पे हमने इसे कट कर लेना है। तो बाकी ऐसे ही हम कर लेंगे। बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है दोस्तों। तो ये देखें बाकी ऐसे बन के तैयार होते हैं। तो आप एक बार बनाएं, इसे हफ्तों खाएं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। और चीज़ जो रेसिपी मैंने आपको बताई है, ये रेसिपी आपके घर में ये चीज़ें अवेलेबल है, शक्कर, गेहूं का आटा, घी वगैरह। अगर घी नहीं है तो आप ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकती हैं। तो एक इस तरीके से हम बीच से निकाल लेंगे और किनारे की साइड को हल्का सा प्रेस करते हुए एक अच्छा सी डिज़ाइन बना लेंगे। तो ये देखिए बहुत ही ज़बरदस्त सा khaja बन के तैयार हुआ है। ये खाजे की रेसिपी आपको कैसी लग रही है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। रेसिपी पसंद आ रही हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, इससे कि हम सब हम सभी को मोटिवेशन मिलती है और आप सबके लिए एक अच्छे से अच्छे वीडियो बनाने की कोशिश करते हैं। तो इस तरीके के किनारे के साइड को मैंने एक अच्छे से ये देखें ऐसे कर दिया है, यानी हल्का सा निशान बना दिया है जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लग रहे हैं। तो इसे बन के नाश्ते को तैयार करा कर लिया है। अब इसे रख देते हैं एक साइड पे। अगले प्रोसेस की तरफ चलते हैं। गैस पे एक पैन रख दिया है, उसके अंदर वन कप शक्कर ऐड किया है, इसी कप के हिसाब से है, और एक कप पानी ऐड करेंगे। थोड़ा सा कम पानी है, एक कप के करीब है। अब इसे हम मिक्स करते हुए अच्छे से कुक कर लेंगे जब तक इसमें अच्छे से बॉयल नहीं आ जाता। एक अच्छी सी चाशनी बनाना है, हमें ज़्यादा डार्क चाशनी नहीं बनाना है, नॉर्मल एक तार की चाशनी बना के तैयार कर लेना है। बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट रेसिपी है, हर सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है, आपकी फैमिली मेम्बर में सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी और दोबारा से इसे बनाने की डिमांड आएगी। तो इसे अच्छे से देख लीजिए, अच्छे से बबल्स आ रहे हैं, ये चाशनी बन चुकी है। यानी कि ये देखिए हम चेक करते, ये देखिए एक तार की चाशनी है, बस बिल्कुल ऐसी हमें चाशनी चाहिए। अब इसे रख देते हैं एक साइड पे। गैस पे एक पैन रख दिया है, उसके अंदर ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया था। ऑयल अच्छे से गर्म हो गया था। आटे का एक छोटा सा टुकड़ा डालेंगे और चेक करेंगे, बबल्स ऊपर आ रहे हैं, धीरे धीरे करके आ रहे हैं, इसका मतलब है कि मीडियम गर्म है। तो इसके लिए हमें तेज़ गर्म ऑयल की ज़रूरत नहीं है, हमें मीडियम गर्म ऑयल की ज़रूरत है, इसलिए मैंने मीडियम गर्म किया है। गैस का फ्लेम मीडियम ही है। अब इसे हम वन बाय वन करके डाल देंगे और इसे अलटते पलटते हुए फ्राई करेंगे। पहले एक से डेढ़ मिनट के लिए एक साइड कुक कर लेंगे, उसके बाद हम दूसरी साइड को भी इसी प्रोसेस से कुक कर लेंगे। तो है ना दोस्तों, बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी। मेरे मेरे चैनल पे खस्ता की रेसिपी अवेलेबल है। दो से तीन तरीके के खस्ता की रेसिपी मैंने अपने चैनल पे पोस्ट किया। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके चेकआउट कर लीजिएगा। बहुत ही परफेक्ट तरीका है। जिन लोगों से खस्ता परफेक्ट नहीं बनता है, टूट जाता है या फिर बहुत हार्ड हो जाता है, तो मैंने बिल्कुल हलवाई के जैसे खस्ते की रेसिपी अपने चैनल पे अपलोड की है, तो प्लीज़ जाके चेकआउट कर लीजिएगा अगर आप लोगों ने नहीं देखा है। अगर देखा होगा तो कमेंट में बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी थी। और इंशाअल्लाह आप सबको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। मेरे चैनल पे बहुत सारी स्वीट्स की रेसिपी अवेलेबल हैं। मैंने फ्लैटिंग कस्टर्ड की भी रेसिपी अवेलेबल की है, यानी पोस्ट की है। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके देखिएगा। इंशाअल्लाह आप सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। आप इस फेस्टिवल पे ज़रूर बनाइए, ईद हो या बकरीद हो या दीपावली हो या होली हो, आप उस सब भी पर बनाइए। बहुत ही ज़बरदस्त स्वीट की रेसिपी है। फ्लटिंग कस्टर्ड बहुत ही अलग रेसिपी है। आप लोगों ने बहुत ही प्यार दिया था, बहुत ही सपोर्ट किया था। प्लीज़ ऐसे ही प्यार और सपोर्ट बनाए रखें ताकि मैं आप सबके लिए एक अच्छी सी अच्छी वीडियो बना सकूं और आप लोगों के साथ शेयर कर सकूं, ताकि आप लोग भी आसानी से घर पे रखे सामानों से आसानी से बना सकें और फैमिली फ्रेंड के साथ इंजॉय करें। तो इसे मैंने अलटते पलटते अच्छे से फ्राई कर लिया है और हल्का सा हम स्टर करेंगे ताकि ये ऑयल से अच्छे से ऊपर नीचे हो जाए और ये अच्छे से कुक हो जाए। हमें ज़्यादा इसे हिलाना डुलाने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, वरना ये टूट जाएंगे। बहुत ही हल्के और मुंह में घुल जाने वाले ये खाजे बनके तैयार होते हैं। तो मैंने इसे पलट दिया, दूसरी साइड भी अच्छे से कुक कर लेना है। तो कलर देख के ही अंदाज़ा लगा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट है। तो अगर आप चाहें तो ऐसे ही इस खाजे को एंजॉय कर सकते हैं, बहुत ही ज़बरदस्त लगता है। आप चाहें तो इसी तरीके से बना के एयरटाइट कंटेनर में महीनों स्टोर कर सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं। और जब भी दिल करे तो आप चाशनी बनाएं और उसके अंदर डालें और इसे इंजॉय करें, या फिर आप चाशनी के बग़ैर भी चाय के साथ इसे इंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है दोस्तों, आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आज की वीडियो आपको कैसी लगी। तो बाकी को मैंने ऐसे ही फ्राई कर लिया है। तो ये देखें अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब हम इसे निकाल लिया है एक प्लेट में, अब रखते हैं एक साइड पे। तो ये देखिए कितनी अच्छी लेयर आई है इसकी, खिल कर आई है, देखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है, खाने में कहीं गुना ज़्यादा टेस्टी है दोस्तों। तो इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो चाशनी अच्छे से ठंडी हो चुकी थी तो दोबारा से मैंने इसे हल्का गर्म कर लिया है।
ताकि ये अच्छे से गर्म रहे, ज़्यादा गर्म नहीं करना है। अब वन बाय वन करके खाजे को ऐड कर देना है ताकि ये चाशनी को अच्छे से एब्ज़ॉर्ब कर ले, यानी पी ले अच्छे से। जितना पिएगी खाने में कहीं गुना टेस्टी लगेगी और मुंह में जाते ही खुल जाएगी। इतनी ज़बरदस्त ये मिठाई बनती है दोस्तों, हलवाई की जैसी, हलवाई जैसी मिठाई आप घर पर ख़ुद ही बना सकते हैं। अगर आप एक बार बनाएंगे आपको ख़ुद पर यकीन नहीं होगा कि आपने इतनी ज़बरदस्त मिठाई घर पर बना के तैयार की है। एक साइड अच्छे से शीरे को एब्ज़ॉर्ब कर लिया, अब दूसरी साइड भी इसी तरीके से हम पलट देंगे ताकि दूसरी साइड भी अच्छे से एब्ज़ॉर्ब कर ले।
बस इस खाजे को हमें 10 से 12 मिनट के लिए इसी पैन में रहने देना है ताकि ये चाशनी को अच्छे से एब्ज़ॉर्ब कर ले। तो बहुत ही ज़बरदस्त बन जाते हैं ये खाजे, घर पर इसलिए रखे सामानों से आप बना सकते हैं। तो एक बार इसे ज़रूर बनाइएगा और कमेंट में मुझे बताइएगा कि आपको खाजे की रेसिपी कैसी लगी और आपके खाजे कैसे बन के तैयार हुए हैं। तो I hope आप सबको वीडियो बहुत पसंद आ रही है। आप लोगों ने अभी तक आप मेरे मेरे से बहुत ज़्यादा प्यार और सपोर्ट दिया है, तो प्लीज़ ऐसे ही प्यार और सपोर्ट करते रहिए ताकि मैं आप सबके लिए एक अच्छी से अच्छी वीडियो बना सकूं और आप लोगों के साथ शेयर कर सकूं, ताकि आप लोग अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ अच्छे से इंजॉय कर सकें। तो इसे मैंने 10 से 12 मिनट के लिए एक साइड पे रख दिया था। तो चलिए दोस्तों अब कर लेते हैं इसे सर्व। तो मैंने इसे एक प्लेट में सर्व कर दिया है। तो बाकी के खाजे को मैंने निकाल दिया, ऊपर से हल्का सा मैंने लगा दिया है पिस्ता। अगर आपके पास पिस्ता नहीं है तो आप स्क्रिप कर सकते हैं, अगर काजू बादाम किसी के साथ भी इसे सर्व कर सकते हैं। कुछ नहीं है तो सिंपल ही इसे सर्व कर सकते हैं, फिर भी खाने में बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त लगती है दोस्तों। तो इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, मेरे कहने पे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, इंशाअल्लाह आप सबको बहुत पसंद आएगी। किसी को यकीन नहीं होगा कि आपने इसे गेहूं के आटे से बना के तैयार किया है। तो मैंने छोटे छोटे से गुलाब की पंखुड़ियों से इसे सर्व कर दिया है। देखने में बहुत ही ज़बरदस्त लग रहा है, खाने में कहीं गुना ज़्यादा टेस्टी है दोस्तों। मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ, यकीन मानिए मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आ रही है। तो I hope आप सबको वीडियो बहुत पसंद आ रही होगी। प्लीज़ प्लीज़ आप बहुत प्यार दीजिएगा, सपोर्ट करिएगा ताकि मैं आप सबको लिए अच्छी सी वीडियो बना सकूं। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, फिर मैं मिलूँगी इंशाअल्लाह ऐसी आसान वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।